सोलन के बाईपास चौक के समीप एक दुकान में युवक 2000 का नकली नोट चलाने का प्रयास कर रहा था, लेकिन दुकानदार बेहद चौकन्ना था। उसे शक हुआ कि 2000 का नोट असली नहीं है। वो नोट की पड़ताल करने लगा, वहीं नोट चलाने वाले युवक के पसीने छूटने लगे और वह हड़बड़ाने लगा, जिससे दुकानदार का शक और भी गहरा होने लगा। उसने इसकी सूचना आसपास के दुकानदारों को दी। उन्होंने भी इस नोट को नकली करार दिया। सभी ने एक मत बनाकर इसकी सूचना पुलिस को दे दी। पुलिस ने भी तत्परता दिखाते हुए कुछ ही क्षणों में दुकान पर पहुँचे और पाया कि जो नोट वह युवक चला रहा था, वह असली नोट को स्कैन कर प्रिंट किया गया था। पुलिस ने युवक को तुरंत हिरासत में लेकर उससे गहन छानबीन शुरू कर दी। पुलिस जाँच अधिकारी अरमीराम से मिली जानकारी के अनुसार यह युवक बिहार का रहने वाला है और वह मजदूरी का काम करता है। युवक ने सफाई देते हुए बताया कि उसे यह नोट शिमला से मजदूरी में मिला है। फिलहाल पुलिस की टीम युवक को लेकर शिमला रवाना हो चुकी है और वास्तविकता क्या है यह जानने का प्रयास कर रही है। इस घटना में युवक जिम्मेवार है या नहीं, इस बात का खुलासा तो जाँच के बाद चलेगा, लेकिन इस बात से ये साबित हो चुका है कि नकली नोटों का कारोबार हिमाचल में भी आरंभ हो चुका है। इसीलिए जरूरत है कि हम सभी को भी नोट लेते समय उनकी प्रमाणिकता जांच लें और शक होने पर उसकी सूचना तुरंत पुलिस को दें, ताकि नकली नोटों के कारोबारियों को सलाखों के पीछे पहुंचाया जा सके।